Corona virus से संक्रमण को रोकने के लिए दुनिया भर के वैज्ञानिक वैक्सीन तैयार करने के लिए कड़ी मेहनत कर रहे हैं ताकि इस महामारी को रोका जा सके। विशेषज्ञों का कहना है कि जिस रफ्तार से वैज्ञानिक Corona Virus के टीके के लिए रिसर्च कर रहे हैं वो असाधारण है। हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि किसी वैक्सीन के विकास में सालों लग जाते हैं और कभी-कभी तो दशकों भी। उदाहरण के लिए हाल ही में जिस इबोला वैक्सीन को मंजूरी मिली है उसके विकास में 16 साल का वक्त लग गया। और ये बहुत सामान्य सी बात है कि वैक्सीन के विकास की प्रक्रिया कई चरणों से होकर गुजरती है। पहला फेज लेबोरेटरी में होता है, उसके बाद जानवरों पर परीक्षण किया जाता है। अगर प्रयोग के दौरान ये लगता है कि वैक्सीन का इस्तेमाल सुरक्षित है और प्रतिरोधक क्षमता दिखाई देने लगती है तो इंसानों पर इसका परीक्षण शुरू किया जाता है। इंसानों पर परीक्षण की प्रक्रिया भी तीन चरणों में पूरी होती है। पहले चरण में भाग लेने वाले लोगों की संख्या बहुत छोटी होती है और वे स्वस्थ होते हैं। दूसरे चरण में परीक्षण के लिए भाग लेने वाले लोगों की संख्या ज़्यादा रहती है और कंट्रोल ग्रुप्स होते हैं ताकि ये देखा जा सके कि वैक्सीन कितनी सुरक्षित है। कंट्रोल ग्रुप्स का मतलब ऐसे समूह से होता है जो परीक्षण में भाग लेने वाले बाकी लोगों से अलग रखे जाते हैं। प्रयोग के तीसरे चरण में ये पता लगाया जाता है कि वैक्सीन की कितनी खुराक असरदार होगी। फिलहाल अच्छी बात यही है कि महज तीन महीने के अंदर कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन पर काम कर रही नब्बे रिसर्च टीमों में से छः उस मुकाम पर पहुंच गई हैं जिसे एक बहुत बड़ा लक्ष्य माना जाता है, और वो है इंसानों पर परीक्षण। हम आगे उन छह टीकों के बारे में समझने की कोशिश करेंगे जिनके विकास का काम अभी चल रहा है। पहला टीका M R N A one two seven three vaccine. Moderna Therapeutics एक अमरीकी बायोटेक्नोलॉजी कंपनी है जिसका मुख्यालय मैसाचुसेट्स में है। ये कंपनी कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन के विकास के लिए नई रिसर्च रणनीति पर काम कर रही है। उनका मकसद ऐसी वैक्सीन तैयार करने का है जो किसी व्यक्ति की प्रतिरोधक क्षमता को ट्रेन करेगी ताकि वो Corona Virus के खिलाफ लड़ सके और बीमारी को रोके। ऐसा करने के लिए जो पारंपरिक तरीके अपनाए जाते हैं उनमें जीवित लेकिन कमज़ोर और निष्क्रिय विषाणुओं का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन मॉडर्ना थेराप्यूटिक्स की M R N A one two seven three vaccine में उन विषाणुओं का इस्तेमाल नहीं किया गया है जो कोविड नाइन्टीन की महामारी के लिए जिम्मेदार हैं। इसके ट्रायल को अमेरिका के नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ की फंडिंग मिल रही है। ये वैक्सीन मैसेंजर आरएनए या मैसेंजर राइबोन्यूक्लिक एसिड पर आधारित है। वैज्ञानिकों ने लैब में Corona Virus का जेनेटिक कोड तैयार किया है। उसके एक छोटे से हिस्से को इंसान के शरीर में इंजेक्ट किए जाने की ज़रूरत होगी। वैज्ञानिक ये उम्मीद कर रहे हैं कि ऐसा करने से व्यक्ति की प्रतिरोधक क्षमता संक्रमण के खिलाफ लड़ने के लिए प्रतिक्रिया करेगी।
दूसरी वैक्सीन है I N O four eight zero zero vaccine. अमरीकी बायोटेक्नोलॉजी कंपनी इनोवियो फार्मास्यूटिकल्स का मुख्यालय पेंसिल्वेनिया में है। इनोवियो भी रिसर्च की नई रणनीति पर अमल कर रही है। कंपनी का फोकस ऐसी वैक्सीन तैयार करने पर है जिसमें मरीज के सेल्स यानी कोशिकाओं में प्लाज्मिड यानी एक तरह की छोटी अनुवांशिक संरचना के जरिए सीधे डीएनए इंजेक्ट किया जाएगा। इससे मरीज के शरीर में संक्रमण से लड़ने के लिए एंटीबॉडीज का निर्माण शुरू होने की उम्मीद है। इनोवियो और मॉडर्ना दोनों ही नई तकनीक का सहारा ले रही हैं, जिसमें एक अनुवांशिक संरचना में बदलाव किया जा रहा है या फिर उसमें सुधार किया जा रहा है। वैक्सीन की राह में क्या चुनौतियां हैं? डॉक्टर फेलिपे टापिया जर्मनी के मैग्डेबर्ग में मैक्स प्लैंक इंस्टीट्यूट के बायो प्रोसेस इंजीनियरिंग ग्रुप्स के विशेषज्ञ हैं। वे कहते हैं, इनमें से किसी भी तकनीक के जरिए अभी तक किसी दवा या इलाज की खोज नहीं की गई है, न ही इंसानों पर इस्तेमाल के लिए उनकी किसी खोज को अनुमति मिली है। ये बात समझ में आती है कि लोगों को इन वैक्सीन के विकास से बहुत सारी उम्मीदें हैं, लेकिन आपको थोड़ा सावधान रहने की ज़रूरत है, क्योंकि ये वैसी वैक्सीन होंगी जिनका इतिहास में और कोई उदाहरण नहीं मिलता। यहाँ तक कि मॉडर्ना थेराप्यूटिक्स के वैज्ञानिक खुद भी ये कह चुके हैं कि उनके सामने सबसे बड़ी चुनौती इस वैक्सीन को उत्पादन और मार्केटिंग की स्थिति में पहुंचाने की है, क्योंकि फ़िलहाल उनके पास मैसेंजर राइबोन्यूक्लिक एसिड पर आधारित वैक्सीन के विकास के लिए लाइसेंस नहीं है। चीन में इस समय तीन वैक्सीन प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जिनमें ह्यूमन ट्रायल यानी इंसानों पर परीक्षण चल रहा है। इनमें उत्पादन के पारंपरिक तरीकों का इस्तेमाल किया जा रहा है। एक वैक्सीन है A D five N C O V vaccine. सोलह मार्च को जब मॉडर्ना थेराप्यूटिक्स ने इंसानों पर अपनी वैक्सीन का परीक्षण शुरू किया था, चीनी बायोटेक कंपनी कैंसिनो बायोलॉजिकल्स ने भी उसी दिन अपने ट्रायल्स शुरू किए थे। इस प्रोजेक्ट में कैंसिनो बायोलॉजिकल्स के साथ इंस्टीट्यूट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी और Chinese academy of military medical sciences भी काम कर रहे हैं। A D five N C O V vaccine में एडेनोवायरस के एक खास वर्जन का इस्तेमाल बतौर वेक्टर किया जाता है। एडेनोवायरस विषाणुओं के उस समूह को कहते हैं जो हमारी आंखों, श्वास नली, फेफड़े, आंतों और नर्वस सिस्टम में संक्रमण का कारण बनते हैं। इसके सामान्य लक्षण हैं बुखार, सर्दी, गले की तकलीफ, डायरिया और गुलाबी आंखें। और वेक्टर का मतलब वायरस या एजेंट से है जिसका इस्तेमाल किसी कोशिका को डीएनए पहुंचाने के लिए किया जाता है। वैज्ञानिकों का अंदाजा है कि ये वेक्टर उस प्रोटीन को सक्रिय कर देगा जो संक्रमण से लड़ने में प्रतिरोधक क्षमता के लिए मददगार हो सकता है। अगली वैक्सीन है L V S M E N P D C.
चीन के ही Shenzhen Geno immune medical institute में एक और human vaccine L V S M E N P D C का परीक्षण भी चल रहा है। इसमें एच I we जैसी बीमारी के लिए जिम्मेदार लेंटी वायरस से तैयार की गई उन सहायक कोशिकाओं का इस्तेमाल किया जाता है जो प्रतिरोधक क्षमता को सक्रिय करती हैं। वहीं वुहान में एक और वैक्सीन बन रही है। चीन में जिस तीसरी वैक्सीन पर काम चल रहा है उसमें निष्क्रिय वायरस की वैक्सीन दिए जाने का प्रस्ताव है। इस पर वुहान बायोलॉजिकल्स प्रोडक्ट्स इंस्टीट्यूट में काम चल रहा है। इस वैक्सीन के लिए निष्क्रिय वायरस में कुछ ऐसे बदलाव किए जाते हैं जिनसे वो किसी को बीमार करने की अपनी क्षमता खो देते हैं। डॉक्टर फेलिपे टापिया कहते हैं कि वैक्सीन तैयार करने की ये तकनीक सामान्य है। ज़्यादातर वैक्सीन इसी प्रक्रिया से तैयार किए जाते हैं। इसमें मंजूरी लेने की अड़चन कम होती है, इसलिए अगर अगले 12 से 16 महीनों के बीच कोई वैक्सीन तैयार होने वाली है तो वो इसी तकनीक पर आधारित होगी। एक और वैक्सीन है C H A D O X one. Britain की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के जेनर इंस्टीट्यूट में C H A D O X one vaccine के विकास का काम चल रहा है। तेईस अप्रैल को यूरोप में इसका पहला क्लिनिकल ट्रायल शुरू हुआ है। जेनर इंस्टीट्यूट के वैज्ञानिक भी उसी तकनीक पर काम कर रहे हैं जिस पर चीनी कंपनी कैंसिनो बायोलॉजिकल्स रिसर्च कर रही है। लेकिन ऑक्सफोर्ड की टीम चिंपांजी से लिए गए एंडेनो वायरस के कमज़ोर वर्जन का इस्तेमाल कर रही है। इसमें कुछ बदलाव किए गए हैं ताकि इंसानों में ये खुद का विकास न करने लगे। डॉक्टर फेलिपे टापिया कहते हैं कि दरअसल वे लोग लैब में वायरस तैयार कर रहे हैं जो नुकसानदेह नहीं है, लेकिन इसकी सतह पर Corona Virus प्रोटीन है। उम्मीद की जा रही है कि इंसानों में ये प्रोटीन प्रतिरोधक क्षमता को सक्रिय कर देगी। वैज्ञानिक पहले भी इस तकनीक का इस्तेमाल करते रहे हैं। इसकी मदद से MERS Corona Virus की वैक्सीन विकसित की गई है। बताया जा रहा है कि इस वैक्सीन के क्लिनिकल ट्रायल्स के सकारात्मक परिणाम मिले हैं। भले ही कोविड नाइन्टीन बीमारी का इलाज युद्ध स्तर पर खोजा जा रहा हो, लेकिन जानकारों का कहना है कि इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि इनमें से कोई टीका काम करेगा या नहीं। जैसा कि डॉक्टर फेलिपे टापिया बताते हैं, अभी ये मालूम नहीं है। उदाहरण के लिए कोई नहीं ये बता सकता है कि इन वैक्सीन की अप्रत्याशित प्रतिक्रियाएं क्या हो सकती हैं या अलग-अलग आबादी या अलग-अलग उम्र के लोगों पर इन वैक्सीन का क्या असर होगा। ये समय के साथ ही पता चल पाएगा। और एक प्रभावशाली वैक्सीन तैयार करना, उसे मंजूरी मिलना केवल पहला कदम होगा। उसके बाद असली चुनौती अरबों लोगों के लिए इस वैक्सीन के उत्पादन और ज़रूरतमंद लोगों तक उसे पहुंचाने की होगी।